Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारे इंडियन पिनल कोड के कुछ क्वेश्चंस को। आपको केस को डिसाइड करना होगा कि एक्चुअल में इसका आंसर आया कैसे, कैसे आएगा, उसको हम डिटेल में समझेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ए, बी और सी के बीच में अचानक से एक लड़ाई शुरू हो गई। ए और बी इस केस में एक्यूज्ड है और जो सी पर्सन है वो इन्फॉर्मेंट है। इन्फॉर्मेंट का मतलब होता है जो कोर्ट या पुलिस को जानकारी देने वाला पर्सन होता है, उसे हम इन्फॉर्मेंट कहते हैं, जिसे हम खबरी बोलते हैं। तो अब इस मामले में, इस केस में ए ने क्या किया, ए ने सी को सिंपल चोट पहुंचाई और बी ने उसे गंभीर चोट पहुंचाई। अब क्या दोनों ही ए और बी सी को गंभीर चोट पहुंचाने के लिए लाइबल होंगे? अब क्या जो लॉ कहता है और क्या प्रोविज़न कहता है, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। कि आपको ये बात ध्यान रखनी है, जब कभी दो लोगों की जॉइंट लाइबिलिटी होगी तो जॉइंट लाइबिलिटी क्या है वो इसमें इसेंशियल, उसके इसेंशियल्स को देखेंगे। एक से ज़्यादा लोग होने चाहिए। दूसरा है कि दोनों का कोई पहले से प्लान होना चाहिए, प्री अरेंज प्लान होना चाहिए उनका। थर्ड है उस प्लान के फर्दरेंस में कोई एक्ट होना चाहिए। अब क्वेश्चन में कहा कि अचानक लड़ाई हुई, तो ये चीज़ तो क्लियर है, प्री प्लान तो ये नहीं है कि प्री प्लान कोई यहाँ पर ये केस है, ये केस प्री प्लान तो नहीं है। यहाँ पर दोनों ने मिलकर मारा ऐसा नहीं है। ए ने सिंपल चोट पहुंचाई है और बी ने उसे गंभीर चोट पहुंचाई है। सी ने कंप्लेन किया कहाँ पर, कोर्ट में, कोर्ट तक वो जो मामला है वो कोर्ट तक पहुंचाया सी ने। तो इस केस में क्या है कि दोनों ही ग्रीवियस हर्ट के लिए लाइबल नहीं होंगे। ए जो है वो गिल्टी होगा कॉजिंग सिंपल हर्ट और बी जो है वो अकेला अलोन गिल्टी होगा कॉजिंग ग्रीवियस हर्ट। अब इस केस में क्या है, दोनों ए एंड बी जो पर्सन है उनका कॉमन इंटेंशन बिल्कुल भी नहीं था यहाँ पर इस केस में। यहाँ हमें इसे सिमिलर इंटेंशन कहेंगे कि दोनों क्या इंटेंशन लेके आए थे यहाँ पर इस केस में, ये उसको पीटने का इंटेंशन यहाँ पर लेके आए थे। तो यहाँ पर जो है कॉमन इंटेंशन नहीं होगी, जॉइंट लाइबिलिटी नहीं होगी। दोनों अपने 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 एक्ट के लिए लाइबल होंगे। आपको समझ आ गया होगा कि जब दो लोग अगर अचानक लड़ाई में शामिल होते हैं किसी तीसरे आदमी के साथ में, तो दोनों पर्सन अपने अपने एक्ट के लिए लाइबल होंगे। ऐसा तो नहीं होगा ना कि ए ने ग्रीवियस हर्ट किया, बी ने सिंपल चोट पहुंचाई, तो बी को भी ग्रीवियस हर्ट की ही पनिशमेंट दी जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। दोनों को उनके एक्ट की सज़ा मिलेगी, जो ए ने किया उसको उसके एक्ट की मिलेगी और जो बी ने किया उसको उसके एक्ट की मिलेगी, ठीक है। होगा तो इस केस में IPC का सेक्शन 34 जो है वो अप्लाई बिल्कुल नहीं होगा। यहाँ पर सेक्शन 34 का कोई भी रोल नहीं है यहाँ पर। होप सो आपको ये Question अच्छे से समझ आ गया होगा। तो आइए अब हम अपना सेकंड Question देखते हैं, वो क्या कहता है। तो देखिए, एक्स जो है वो एक स्कूल टीचर है, उसका एक स्टूडेंट है जिसकी एज 8 साल की है। उसने अपने उस स्टूडेंट को जोर से कान पे चांटा मारा, चांटा लगाया, जिससे उसका ईयर ड्रम यानी जो कान का पर्दा है वो फट जाता है। अब क्या एक्स ने कोई ऑफेंस किया है? जब ये Question हमारे सामने आता है कि क्या एक्स ने ऑफेंस किया है, तो जिसमें बहुत सी चीज़ें सामने आ जाती हैं, जिसमें IPC के सेक्शन 87 से लेकर सेक्शन 92 ये दिमाग में आते हैं कि किसी की भलाई के लिए या किसी के फ़ायदे के लिए कोई एक्ट किया जाए तो वो ऑफेंस में नहीं आता। अगर उसका कंसेंट है या फिर उसके गार्जियन का कंसेंट है। अगर आप IPC के सेक्शन 87 से लेकर 92 तक के सेक्शंस को पढ़ेंगे तो अलग-अलग कंसेंट्स की बात देखने को मिलेगी। अब हम आते हैं अपने Question पे। जो एक्ट है, स्कूल टीचर ने जो एक्ट किया वो ऑफेंस होगा कि नहीं, आपको ये समझना जरूरी है। तो देखिए, ये अपराध है, एक्स ने ऑफेंस कमिट किया है। कौन सा अपराध किया है? टीचर ने वॉलेंटरी कॉजिंग हर्ट किया है। यहाँ पर उसे, उसने जानबूझकर ये गंभीर चोट उसे पहुंचाई है। आपको देखना होगा third proviso of section 89 of Indian Penal Code, ठीक है। बट ये सेक्शन 89 कह रहा है कि अपराध नहीं होगा अगर 12 साल से कम उम्र का बच्चा, बच्चे का कोई भलाई, बच्चे की भलाई के लिए कोई, उसके फायदे के लिए कोई एक्ट करता है कंसेंट से, किसी कंसेंट से। अब कंसेंट जो है वो एक्सप्रेस भी हो सकती है, इम्प्लाइड इम्प्लाइड भी हो सकती है। गार्जियन का अगर वो गुड फेथ में काम कर रहा है, मीन्स अगर गार्जियन की कोई कंसेंट है उस पर्सन को लेकर, तो वो अपराध नहीं माना जाएगा। बट अगर आप सेक्शन 89 का थर्ड प्रोविजो देखोगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि किसी को गंभीर चोट पहुंचाना इसमें सही नहीं है, जब तक कि किया गया ये एक्ट किसी को गंभीर चोट या फिर मृत्यु से बचाने के लिए ना हो, unless it is cause to prevent grievous hurt और डेथ। ये जो Question हमने देखा, इसमें जो एक्ट किया जा रहा है जिसमें ग्रीवियस हर्ट हो गया है, इसमें क्या है, टीचर ने उस स्टूडेंट को चांटा लगाया और उस चांटे लगाने की वजह से कान के ईयर ड्रम यानी जो कान का पर्दा होता है वो फट गया, ये ग्रीवियस हर्ट में आ गया, गंभीर चोट है ये। लेकिन जो एक्ट किया गया है वो किसी ग्रीवियस हर्ट से बचाने के लिए नहीं किया गया है, यहाँ पर उसको सजा देने के लिए किया गया है। He is not protected under section 89 of Indian Penal Code. तो जो टीचर है उसे सेक्शन 325 में 7 साल तक की सजा हो सकती है। तो गाइस ये थे हमारे आज के दो क्वेश्चन। होप सो आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे, आपका जो कंसेप्ट, कंसेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी then do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.